हे फ्रेंड्स वेलकम टो एक्जाम पार्टनर चनल मेरा नाम प्रविंट सिंग राजपुरुईत है और आज आपन दिखने वाले हैं शॉटकट मेथड का केस्टू और केस्ट्री इससे बहले हमने केस्ट वन देखा था वह आपको आई बटन पर क्लिक करके उसका वीडियो मि सैन में रहेगा या तो कॉस में रहेगा सो साइन ओफ लेज़ और कॉस ए क्स ब्स लगाव कॉसो खरें जब दिखेंगे सॉल करility कि उसे वानुपड़ी आप दिस्कोर आप cos ax plus b जब आपका यह formula जाएगा तो क्या अगर आपको put क्या करना है d square equals to minus of a square यानि क्या आपको ए कहां से मिलेगा x का जो coefficient है x का coefficient क्या है a so क्या अगर आपको a को square करना है then minus को multiply करना है अगर आपने ऐसा किया minus of a square minus of a the whole square तो आपका answer positive मिलेगा अगर यहां पर क्या करना है पहले आपको a का square करना है then minus को उसे multiply करना है if अगर case अगर आपका fail होता है अगर आपका denominator 0 होता है then क्या करना आपको y equals to same as it is जिसे हमने case 1 में किया था x से multiply करना है then आपका जो 5d यह उसको differentiate करना है और जो आपका function यह आपका as it is रहेगा यह तो sine में तो sine a x plus b रहेगा या फिर cos में तो cos a x plus b रहेगा यह मेरा यह है कौन सा case 2 case 3 में क्या करना आपको case 3 क्या रहेगा आपका if f of x याणि आपका function है वो किसमें रहेगा sine h a x plus b और cos h a x plus b h means what hyperbolic function है either sine में रहेगा या वो cos में रहेगा आपका formula क्या आएगा y equals to same 1 upon 5 d square sine h a x plus b और cos h a x plus b अब यहापे क्या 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 पूट करेंगे a square मैंना भी आपको भूला कि h है वो क्या है आपका hyperbolic function है hyperbolic function है always positive सो आपका देखिए आपका minus है case 2 में क्या था minus है यहापे क्या आपका positive जो आपका case 2 और case 3 है जो case 2 और case 3 है दोनों same case अगर आप चेक करोगे साइन a x plus b cos a x plus b इसमें क्या है साइन h a x plus b cos h a x plus b यह normal function है आपका trigonometric function यह क्या आपका hyperbolic trigonometric function है तो यहापे खाली negative और positive का difference होगा तो अगर इन case 3 अगर आपका case fail होता है तो yp को चुक्त क्यों हो जाएगा same as it is x से multiply करना है जो आपका 5D उसको differentiate करना है then आपका function as it is then again क्या क्या आपको d square equals to a square again अगर आपका x से multiply और differentiate करने की बात पर आपका case fail होता है then again क्या करना है आपको x में x का और multiplication करना है then 5D 5-d यहापे क्या हो जाएगा double derivative यह single derivative है अगर आपका वापस से d square equal to a square आपने put किया और answer क्या आपका वापस अगर जीरो आया then क्या करेंगे यहापे क्या हो जाएगा x square अपन 5 double dash d double dash मतलब क्या double derivative यहनि second time derivative अब हम question solve करते हैं ताकि आपको मालूम पढ़े हैं कि किस लिए question आते इसके अंदर so example on case second so first question is what solve d cube plus 4d bracket y equals to sin 2x so क्या find करना step number one कैसे find करना to find yc yc कैसे find करेंगे यह आपको description में link के वहाँ से find कर सकते हो so yc क्या आपका complementary function so कैसे निकालना हमें a e 5d equals to 0 a e क्या आपका auxiliary equation 5d equals to 5d कहां से मिलेगा आपको question में से question में आपका जो left side का part है कैसे निकालेंगे d cube plus 4d जो आपका y के साथ ब्राकेट है वो निकालना है so क्या आगया d cube plus 4d equal to 0 then मैंने क्या कहां से d common निकालना so क्या मिला d into bracket d square plus 4 equal to 0 so d equal to 0 d equal to plus minus 2i मिल गया so मुझे आपर दो factor मिल गए so मेरा formula क्या लगे yc equals to c1 cos 2x plus c2 sin 2x यह जो formula किसका formula है जब भी आपको factor मिला जो d के value मिलेगी अगर वो imaginary number आता है उसके नदर तो आपको यह वाला formula use करना है so step number 2 के मिला आपको to find yp कैसे निकालना है yp equals to formula के normal 1 upon 5d f of x so 5d क्या जाएगा आपको आपके जो आपके अपने find किया था किसके नदर step number 1 में so यह आगे आपको y equals to 1 upon d square d into d square plus 4 f of x कहां से मिलेगा आपको questions so question में आप देखोगे right side में क्या है function function क्या है sin 2x of a square so a square कहां से मिलेगा आपको x के coefficients से so x से coefficient कितना है यहापे 2 so क्या हो जाएगा a square ने 2 कितना हो जाएगा 2 square बात में क्या करना आपको minus multiply करना है so 2 square is what 4 and minus multiply d square equals to minus 4 अगर आप यहाँ चेक करोगे आप क्या करो d square equals to minus 4 put करो so देखो यहाँ पे minus 4 plus 4 answer कितना है 0 तो 1 upon 0 कितना होता है infinity that is possible नहीं हो आपका so क्या हो रहा है आपको case fail हो रहा है so क्या करना आपको x से multiply करना है then यहाँ पे आपका 5d तो आपको इसको differentiate करना है so 5d क्या आपका d cube plus 4d so d cube क्या हो जाएगा मेरा 3d square plus 4d क्या हो जाएगा मेरा 4 so yd के उसको yp के उसको मेरा क्या जाएगा answer x upon 3d square plus 4 into function function क्या है sin 2x अगर आपको देखना है मैंने यहाँ पे कैसे निकाला है जो आपको format ला case 2 कैसा है sin ax plus b equals to sin 2x plus 0 अगर आप compare करोगे तो ax plus b आने क्या हो जाएगा 2x plus 0 so a की value कितना आगई 2 b की value आगई 0 so यहाँ पे क्या मिला मुझे put आपके मुझे yp केतना मिला x upon 3d square plus 4 sin 2x so put क्या करेंगे d square equals to minus of a square a कितना है 2 so क्या आगया 4 मादत में क्या करेंगे minus को multiply करना है so yp क्या हो गया x upon d square कितना put करेंगे minus 4 so 3 into minus 4 plus 4 into sin 2x sin 2x आपका एक function है so yp क्या कितना मिल गया x upon 3 into minus 4 is what minus 12 plus 4 into sin 2x so minus 12 plus 4 कितना हागे आपका minus 8 so क्या answer क्या है आपको yp equals to minus of minus x upon 8 sin 2x अब आपको क्या मिल गया yc मिल गया और yp मिल गया so क्या करेंगे general solution find करेंगे कैसे निकालना y equal to क्या हो जाएगा yc plus yp so yc के मिल गया c1 cos 2x plus c2 sin 2x यहाँ गया as it is plus yp plus और यहाँ यहाँ पर क्या minus minus x upon 8 sin 2x आया सब्सक्राइब यह था आपका case 2 इस तरह आपको question से बहुत easy जैसे आपको आपको sign दिया हुआ है यहाँ पर आ सकते है cos just आपका सिर्फ question difference difference खाए जो question है उससी थोड़ा change होगा कभी sign होता हो कभी cos होगा that's it ठीक है यह था आपका example example जो case 2 पे अब हम देखेंगे case 3 पे जो आपका hyperbolic function है so question कैसे है आपको d cube minus 4 d bracket y equals to cos h 2 x जहाँ भी आपने cos h देखा वो आपका कौन सा case हो जाए case number 3 so solve कैसे करना है strip number 1 simple है to find y c complementary function कैसे निकालेंगे auxiliary equation 5 d equals to 0 so 5 d क्या आपका question मिसे नहीं d cube minus 4 d यह आगे d cube minus 4 d equal to 0 so मैंने d common निकाला तो d into d square minus 4 equal to 0 so d equal to 0 d equal to plus minus 2 okay so क्या मिल गया मुझे y c equals to c1 plus c2 e raise to 2 x plus c3 e raise to minus 2 x यहाँ पर plus के लिए अलग लेंगे और minus के लिए अलग लेंगे यहाँ आगे y c step number 2 क्या आपका to find y p format क्या आपका formula क्या y p equals to 1 upon 5 d into f of x f of x क्या आपका cos h 2 x यहाँ आगे यहाँ पर as it is 5 d का आपसे मिलेगा question message so question क्या है d q minus 4 d तो उसको मैंने कैसे लिखा d into d square minus 4 तो यहाँ आगे मेरा d into d square minus 4 क्यों रिखा ऐसा क्योंकि मुझे put क्या करना है d square के term में okay so क्या put करना है put d square equals to a square a square का आपसे मिलेगा मुझे x के coefficients से okay so देखो यहाँ पर मैं निकाला है cos h a x plus b equals to what cos h 2 x है तो 2 x plus 0 में लिख सकता हूँ वैसे तो आपका b कितना 0 है okay so a की value कितने आगे compare करोगे तो x coefficient a है x coefficient 2 है so a की value कितने आ गई 2 b की value आ गई 0 so यहाँ पर देखो अगर आप put करोगे आपका d square equals to a square a square कितना होता है यहाँ पर 2 है तो हो जाएगा 4 so d square equals to 4 4 आपको put करना है अगर आप पूट करो यहाँ तो कितना जाएगा 4 minus 4 is 0 यहाँ पर क्या और आपका case fail हो रहा है क्या करेंगे यहाँ पर x से multiply करना है यहाँ गया मेरा x यहाँ पर then जो आपको आप 5D उसको मुझे differentiate करना है तो मैं differentiate कीश को करूँगा is d q minus 4 d को तो d q कितना हो जाएगा मेरा 3d square minus 4 d कितना हो गया minus 4 so यहाँ गया मेरा 3d square minus 4 function as it is आप क्या करेंगे अगें d2 to a square है एक इतना है two तो a square कितना हो गया four तो यह आगए yp equals to x upon d square कितना हो गया four तो यह आगए three into four minus four X 2X यह कितना हो गया 12-4 2X गद आ गया X 8 2X यह आपको क्या मिल गया? YC मिल गया? YP मिल गया क्या मिल गया आपको? आपका फाइंड करेंगे? General solution कैसे निकलना? Y equals to YC plus YP So Y equals to YC कितना हा? C1 C2 E raise to 2X plus C3 E raise to minus 2X यहा आगया as it is then plus X upon 8 अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो कमेंट भर सब्सक्राइब करो अगर इस चैनल पर आप नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए आगे बहुत सारी वीडियो जो अप्लोड होने वाले थैंकिस वीडियो देखने के लिए अगर आपको नोट्स है यह तो ड